प्रिय दर्शकों नमस्कार, Rishu Jyotish में आपका स्वागत है। प्रिय दर्शकों, Rishu Jyotish समय समय पर आपका मार्गदर्शन करता रहा है। आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम विचार करेंगे एक जातक की कुंडली में जिसमें कीर्ति योग, दामिनी योग और उभयचरी योग है। जातक का राजा जैसा जीवन है। योग के साथ साथ जो कुछ कमियां होंगी उसका भी वर्णन करेंगे। प्रिय दर्शकों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं। यह मेरा सौवां वीडियो है। हंड्रेड इसको लेकर के हंड्रेड वीडियो हो जाएंगे। आपने जो मेरे वीडियो देखकर अपनी सहानुभूति का योगदान दिया, जो आपने लाइक किया, शेयर किया और चैनल को सब्सक्राइब किया, उनका मैं बहुत बहुत अपने दिल से धन्यवाद करता हूं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दर्शकों, पुरुष जातक का जन्म तीन अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे कृष्ण पक्ष नौ रविवार पुण्यवर्ष नक्षत्र दो में हुआ। जन्म के समय पर कन्या लगन उदय हो रहा था। कन्या लगन के चार डिग्री, लगन में सूर्य पंद्रह डिग्री लेकर के विराजमान है। वहीं पर द्वितीय भाव में तुला राशि में बुध दो डिग्री बावन मिनट लेकर के विराजमान है। तृतीय भाव में मंगल अपनी राशि में छब्बीस डिग्री लेकर विराजमान है। चतुर्थ भाव में धन में धनु राशि, पंचम भाव में मकर राशि में केतु पंद्रह डिग्री विराजमान है। छठे भाव में कुंभ राशि और सप्तम भाव में मीन राशि की रचना बनी। अष्टम भाव में मेष राशि, मेष राशि में गुरु आठ डिग्री चवालीस मिनट लेकर के विराजमान है। वहीं पर शनि नीच राशि में बाईस डिग्री बीस मिनट लेकर के विराजमान है। नवम भाव में वृषभ राशि की रचना बनी। दसम भाव में मिथुन राशि में चंद्रमा छब्बीस लेकर छब्बीस अंश लेकर के विराजमान है। तो एकादश भाव में कर्क राशि में राहु पंद्रह डिग्री लेकर के विराजमान है। द्वादश भाव में सिंह राशि में शुक्र दो डिग्री तिरपन मिनट लेकर के विराजमान है। यह जातक की ग्रहों की स्थिति रही। अब हम विचार करते हैं सबसे पहले कीर्ति योग। जातक की इस कुंडली में कीर्ति योग दो तीन प्रकार से बनता है, लेकिन इस कुंडली में किस तरह से बन रहा है। एकादश भाव का स्वामी दसम भाव में हो, एकादश भाव का स्वामी दसम भाव में हो और दसमेश के ऊपर गुरु की पूर्ण दृष्टि हो। एकादश भाव का स्वामी चंद्रमा दसम भाव में है और दसम भाव का स्वामी बुध द्वितीय भाव में दो डिग्री बावन मिनट लेकर के विराजमान है और गुरु की गुरु की पूर्ण दृष्टि बुध के ऊपर है। यहां पर गुरु का केंद्राधिपति दोष भी खत्म हो गया, क्योंकि मेष और तुला का शुभ सप्तम योग बन रहा है। लग्नेश भी गुरु को देख रहा है।
तो यही व्याख्या हमारे ज्योतिष शास्त्रों में है। यदि एकादश भाव का स्वामी दशम में हो और दशमेश को गुरु देखे, कीर्ति योग होता है। इसमें जन्म लेने वाला जातक चारों तरफ से कीर्ति का मतलब सम्मान प्राप्त करना, सम्मान प्राप्त करना धन से वैभव से संपूर्ण होता है। अभी हम बात करते हैं दामिनी योग। दामिनी योग सामान्य तौर पर सभी कुंडलियों में तकरीबन बन जाता है, क्योंकि दामिनी योग सात ग्रह अगर छह भावों में होंगे तो दामिनी योग आ जाता है। हमारे ज्योतिष के विद्वानों ने कहीं पर भी कुछ कमी नहीं छोड़ी है। चाहे छह भाव में वो ग्रह किसी तरह से भी हो, शत्रु हो, नीच राशि हो, कुछ भी हो, वो अगर सात ग्रह छह भाव में हो तो दामिनी योग बन जाता है। दामिनी योग का प्रभाव से जातक विद्वान होता है, यशस्वी होता है, सदा सुखी रहने वाला, उदार पुरुष और बड़ा शीलवान होता है। जब छह ग्रहों में सात हो जाएंगे, कहीं ना कहीं योग दृष्टि के मुताबिक नौ पंचम त्रिएकादश कुछ ना कुछ बनेगा, तो जातक को दामिनी योग का पूरा फायदा मिलता है। उसके बाद बात करते हैं उभयचरी योग। उभयचरी योग सूर्य के द्वितीय और द्वादश में शुभ ग्रह होने से उभयचरी योग बनता है। उभयचरी योग में जातक समदर्शी होता है, कार्य कुशल होता है, सुंदर, उसके पास नौकर चाकर होते हैं और दूसरों को आश्रय देने वाला होता है, वो राजा के समान सुखी होता है। सूर्य लगन में है, द्वितीय भाव में बुध है, द्वादश भाव में शुक्र है। शुक्र के दोनों तरफ शुभ ग्रह हैं, अच्छा उभयचरी योग बन रहा है। यहीं पर एक बात को संपूर्ण कर दें कि सूर्य भी लगन है और लगन है, दोनों तरफ शुभ होने से सूर्य लगन को भी बल मिल रहा है और लगन को भी बल मिल रहा है। तो जरूरी बात है, सोने पर सुहागा वाली बात हो रही है। अब हम थोड़ा सा विचार करते हैं ग्रहों पर, क्यों जहां पर इतना योग जो बन रहा है, इसके साथ साथ मैं एक और बात बता दूं, इस योग का फलीभूत होना पूर्ण रूप से या कितनी प्रतिशत में होना, ये ग्रहों के अंशों के ऊपर आधारित है। इस बात के लिए मैं आपका स्पष्ट मार्गदर्शन करना चाहूंगा कि लगन के चार अंश हैं और शुक्र के दो अंश 50 डिग्री है और बुध के दो 52 डिग्री है। लगन और बुध दोनों आपस में ये बलवान हैं, एक ही अंश के हैं। दर्शकों, एक चीज हमेशा ध्यान रखो कि ग्रहों के अंश अगर लगन की एवरेज में होंगे, उनका 10-12 से ज्यादा डिफरेंस होगा तो उसका प्रभाव अलग हो जाएगा। यहां पर लगन के चार अंश है, गुरु के 2.53 है और बुध के 2.52 है, गुरु के भी 8-4 हैं, यानी छः पाँच छः डिग्री का अंतर है। तो शुक्र अपने आप में बली है, बुध अपने आप में बली है, लग्न अपने आप में बली है, गुरु अपने आप में बली है। होता क्या है कि जिस टाइम पर ये लगन, कोई भी लगन तीस अंश का होता है, लगन चार ही अंश पर हुआ है, तो उसी उसमें जो ग्रह होंगे उसी के लगभग ग्रह अनुपात में होंगे, तो ग्रह सारे प्रकाशमान होंगे, सभी वो प्रभावशील होंगे। और जैसे ग्रह शनि के 22 डिग्री हैं, चंद्रमा के 26 डिग्री हैं, केतु के 15 डिग्री हैं, मंगल के 26 डिग्री हैं, तो ये जिस टाइम पर बालक का जन्म हुआ उससे कहीं दूर चले गए, ज़्यादा इंटरवल आ गया। चार और 26 का 22 डिग्री का फर्क है, चार और 22 का 18 डिग्री का फर्क है, चार और 15 का 11 डिग्री का फर्क है। केतु फिर भी थोड़ा सा, राहु फिर भी थोड़ा सा है। तो यह ग्रहों की बलवंतता इसी आधार पर नापी जाती है। यहीं पर एक मैं बात और आपके मार्गदर्शन के लिए बता दूं, ये तो लगन चार था, ये लगन लगभग डेढ़ पौने दो या दो घंटे का एक लगन होता है जो कि तीस डिग्री चलना पड़ता है। इसी समय पर पैदा हुआ बालक जिसके लगन के अंश बीस या पच्चीस होंगे, उसमें ये सब कमजोर हो जाएंगे, शनि, राहु, केतु और मंगल बलवान हो जाएंगे। सपोज किया, मान लिया लगन के अंश बीस हैं या बाईस हैं, तो छब्बीस और बाईस का कोई खास फर्क नहीं, इनका शनि का कोई फर्क नहीं, इनका कोई फर्क नहीं, तो ये बलवान हो जाएंगे और बुध, शुक्र और गुरु ये पीछे हो जाएंगे, क्योंकि उनके अंश इतना जल्दी दो घंटे में नहीं बदली होंगे ना, तो ये दो ही घंटे में है। और इसी तरह से एक ही लगन में जन्मा बालक कर्मचारी बनता है, एक ही लगन में जन्मा बालक अधिकारी बनता है। यह मैंने इसको बता दिया। अब सामान्य बात करते हैं, कन्या लगन में बालक जो पैदा होता है वो द्विस्वभाव लगन है, चारपाई में पड़े हुए सपने लेता रहता है और योजनाएं बहुत बनती है। जैसे ही चारपाई से उठेगा तो योजना भी खत्म हो जाती है कि द्विअर्थी वाली बात होते हैं कि द्विस्वभाव राशि है। बात करते हैं सूर्य, सूर्य द्वादश भाव का यहाँ पर है, तकलीफ देने वाला है, परंतु उस अभयचरी योग से सूर्य शुभ हो गया, कोई तकलीफ नहीं देगा, कोई कष्ट नहीं होगा। बात करते हैं चंद्रमा यहाँ पर है, छब्बीस डिग्री है, तो छब्बीस डिग्री के अनुपात में वो फल देगा। अगर इस तरह से आपका ग्रह, आपका एकादश भाव का स्वामी अगर दसम भाव में है और दसम भाव को के स्वामी को गुरु देख रहा है और गिरोह में अच्छा है, गिरोह की डिग्री में अच्छा है, तो उसी अनुपात में फल मिलेगा, इसको उसी अनुपात में कम फल मिलेगा। ये तो जरूरी बात है, उसकी डिग्रियां कम नहीं की जा सकती हैं, ये नेचुरली है, क्योंकि व्याख्या यही है, एकादश भाव का स्वामी दसम और दसवें इसको गुरु देखे, कम मिलेगा लेकिन साधारण से ऊंचा उठेगा, जरूर कुछ ना कुछ तो फायदा होगा। तो यहाँ पर सूर्य का भी जो नकारात्मक प्रभाव था वो उभयचरी योग से खत्म हो गया। मंगल की बात करते, इसमें योग में, कीर्ति योग में हमारा बुध का प्रभाव भी आ गया, शुक्र का प्रभाव भी आ गया, गुरु का भी शुभ प्रभाव आ गया। क्यों? लगन और लग्नेश कुंडली का संचालक है। जब गुरु और शुक्र और बुध की वजह से लगन और लग्नेश बन गया तो इनका बाकी प्रभाव देखने की कोई आवश्यकता नहीं है। वो तो योग में आ गए, उभयचरी योग में आ गए, दामिनी योग में आ गए और कीर्ति योग में आ गए। बात करते हैं मंगल के। मंगल तीसरे भाव अपनी राशि में, पराक्रम साहस की कमी, लेखन शक्ति अच्छी होगी क्योंकि अपनी राशि में है, परंतु ये लड़ाई झगड़े लेने वाला भी बोले उसका जातक का तेज स्वभाव होगा, वाद विवाद में पड़ने वाला होगा, बाकी सब ये उसको संभाल लेंगे, रखा हुआ रह जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी करते हैं बात शनि की। शनि 22 डिग्री लेकर के नीच अवस्था में है, अष्टम भाव में है, नीच में है, अष्टम भाव में है, मिथुन राशि में, मिथुन राशि का स्वामी, मेष राशि का स्वामी लगन अपनी राशि में, लेकिन शनि अष्टम भाव में योग कारक होता है। वैसे भी लगन के 4 डिग्री हैं, शनि के 22 हैं, 18 डिग्री का फर्क है, कुछ तकलीफ देने वाली बात नहीं है। सप्तम दृष्टि से उच्च उच्च दृष्टि से धन भाव को देखता, धन की वृद्धि करेगा, और दसम दृष्टि से शिक्षा भाव को देगा, अष्टम में बैठा हुआ थोड़ा सा कम देगा, लेकिन देगा, इतना कोई खराब नहीं है। बात करते हैं राहु। राहु की एकादश भाव में राहु बलवान होता है, पराक्रम की वृद्धि होगी, पांचवी दृष्टि से इसको देख रहा है, सातवीं दृष्टि इसको देखता है, विद्या संस्थान में कुछ कमी का योग तो आएगा, लेकिन इसी तरह से केतु का भी हो, लेकिन कुंडली में जब ये इतने शुभ योग हो जाते हैं तो कमी सब पीछे रह जाती है। क्यों? ये बहुत अच्छे योग हैं, कीर्ति योग, दामिनी योग, उभयचरी योग जातक को ऊपर उठा रहे हैं। अब बात करते हैं, देखो जिसके अच्छे ग्रह योग होते हैं वो राजा भी बनता है, राजा को भी तकलीफ होती है, राजा को भी कैद होता है, राजा का भी मर्डर हो जाता है, वो एक अलग बात है जहाँ शुभ के साथ अशुभता भी जुड़ी रहती है। लेकिन ये शुभ योग, तीन योग जातक को कहीं ना कहीं उसको ऊपर ले जाएंगे। तकलीफ तो आती है, तकलीफ आई जब भी तो जातक हमारे पास आया, कुछ ना कुछ तकलीफ तो आती है। जातक की अभी शनि की महादशा चल रही है जो कि 25 मार्च 2008 से शुरू हुई और 26/3/27 तक है, जो कि तारा पद्धति में पितृ दशा है, शत्रु दशा है, अशुभ दशा है। जरूरी बात है दशा का फल मिलेगा, लेकिन शनि की महादशा में राहु की अंतर्दशा जो 6 नवंबर 2021 से 12 सितंबर 2024 तक वो वध दशा चल रही है, वो भी दशा खराब चल रही है। इसीलिए जातक हमारे पास आया कि गुरुजी ये मेरे को अच्छा योग बताते क्यों नहीं मिला, क्यों दशाएं खराब हैं। भाई दशाएं अपना तो अपने अपने ग्रह की अलग अलग है, जो खराब भी आएगा अच्छा भी आएगा। उसके बाद शनि गुरु की दशा 12/9/24 से 31/3/27 तक आएगी, वो की आदि मित्र की दशा होगी और जातक की सारी समस्याएं पार हो जाएंगी। जब तक जातक को <clears throat> और प्रभाव की बात करें तो सूर्य चंद्रमा नक्षत्र से सप्तम स्थान पर है। दर्शकों याद रखो, चंद्रमा जो नक्षत्र है उससे सूर्य अगर सातवें नक्षत्र में होगा, बारहवें नक्षत्र में होगा, सत्रहवें नक्षत्र में होगा, बाईसवें नक्षत्र में होगा, सत्ताईसवें नक्षत्र में होगा, विवाह की संबंधित परेशानियां आएंगी, उसका उपाय करना पड़ेगा। अगर उपाय नहीं किया तो तलाक भी हो जाएगा। जहां शुभ है तो अशुभता भी मिलती रहती है। चर राशियों में चर राशियां एक चार दस होती हैं। एकादश भाव का स्वामी या उसमें स्थित ग्रह वो अष्टम से करे तो वो बाद केस बनता है, वो भी देखना जरूरी है। और इसी तरह से सप्तमेश भी। तो बाकी भी कुछ हैं समस्याएं तो हैं, क्योंकि केतु की दृष्टि सूर्य पर है, सूर्य पीड़ित है। जिस कुंडली में सूर्य पीड़ित हो गया, राहु केतु से पीड़ित हो गया, शनि से पीड़ित, या आंख मीच करके बोल दो पितृदोष हो गया, सूर्य ग्रहों का राजा है, पितृदोष का निवारण करना पड़ेगा, पितृदोष का निवारण करना पड़ेगा। और ये सबसे बड़ा दोष है। और लग्नेश का रत्न धारण कर लो, बड़ी अच्छी बात है, और पलवल हो जाएगा। बाकी <clears throat> चंद्रमा पर शनि की तीसरी दृष्टि है, बाईस डिग्री शनि लेके बैठा, चंद्रमा के छब्बीस है, चंद्रमा पीड़ित है, चंद्रमा लगन भी पीड़ित है, सूर्य लगन भी यहाँ अभयचरी में दे रहा है, वो एक अलग बात है, लेकिन सूर्य पीड़ित है केतु से, तो उसका तो उपाय अगर वैसे अच्छा देगा, लेकिन अगर आप उपाय कर लोगे तो अच्छाई बढ़ जाएगी, नहीं है तो अच्छा तो होगा ही, थोड़े से कम लेवल पर आएगी। <clears throat> Kemdrum योग है चंद्रमा का, ये सारे दो तीन योग अगर ये जातक निकालेगा और उपाय करेगा। सूर्य को जल देना अति आवश्यक है। सुबह उदय होते हुए सूर्य को जल दो, सातों ग्रह को दल चला, जल चला जाता है। और सूर्य निमित्त जो कारत के कर्म हैं उनको करो, भगवान अवश्य फल देंगे। दर्शकों, आज के इस वीडियो में मैंने आपको काफी अच्छे योग, कीर्ति योग, दामिनी योग, उभचरी योग और जो अशुभ योग हैं, केमद्रुम योग, सूर्य केतु से पीड़ित है, चंद्रमा शनि से पीड़ित है, इनके प्रभाव आदि के बारे में बताया। अगर आप समझते हो आपका मार्गदर्शन हुआ है तो फिर मैं कहूँगा कि आप मेरा वीडियो को लाइक करें, मेरे वीडियो को शेयर करें, ताकि आपके यार दोस्तों को फायदा हो और इनका योगों का भरपूर फायदा उठा सके। योग पूर्ण फल तभी देगा जब उनको हम करेंगे। और दस को बातें को है, देखो शुभ के साथ अशुभता जरूर है, छोटे मोटे ये दोष आते ही हैं, नहीं भी करेगा तो रहा तो मंजिल है, आसान है, मिलेगा सब कुछ, लेकिन उसी अनुपात में मिलेगा। थोड़ा सा किया तो और ज़्यादा अनुपात में मिलेगा। फिर कहूँगा आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक अवश्य करें, ताकि मेरा मनोबल ऊंचा हो और मैं इसी तरह से वास्तविक कुंडली का वीडियो आपको बनाकर आपका मार्गदर्शन करता रहूं। धन्यवाद।